Hello friends, welcome to champion Guruji. Friends, आज की इस वीडियो में लोग साधारण ब्याज निकालने का सबसे आसान और बेहतरीन तरीका देखेंगे। दोस्तों, बहुत सारे स्टूडेंट को साधारण ब्याज निकालने में यह कंफ्यूजन होता है कि अगर समय वर्ष में दिया रहेगा तो कैसे निकालेंगे और अगर समय महीना में दिया रहेगा तो उसका साधारण ब्याज कैसे निकालेंगे। दोस्तों, अगर आपको भी इस तरह के डाउट होते हैं तो एक बार इस वीडियो को ध्यान से अंत तक जरूर देखिएगा, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो दोस्तों, आप जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और ध्यान से सीखते रहिए। तो दोस्तों, यहाँ पर पहला क्वेश्चन है कि पाँच हज़ार रुपये का तीन परसेंट के वार्षिक दर से छः वर्ष का साधारण ब्याज ज्ञात करना है। दोस्तों देखिए, यहाँ पर जो समय दिया हुआ है वह वर्ष में दिया हुआ है। तो इस तरह के साधारण ब्याज के सवाल को बनाने के लिए आप एक फार्मूला होता है, साधारण ब्याज बराबर मूलधन गुने समय गुने दर बटा सौ, इस फार्मूले का यूज कर सकते हैं। या अगर आप फार्मूला याद नहीं रखना चाहते हैं तो आप इस तरीके से भी बना सकते हैं, जो तरीका आपको मैं बताने जा रहा हूँ। ठीक है, देखिए यहाँ पर जो भी रुपया ब्याज पर लिया जाता है उसे क्या कहते हैं, तो मूलधन कहते हैं। तो यहाँ पर पाँच हज़ार रुपया लिया गया है तो पाँच हज़ार क्या है, तो मूलधन है। तो यहाँ पर मूलधन के जगह पर क्या लिख सकते हैं, तो पाँच हज़ार लिख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो परसेंटेज लगा रहता है और जितना दिया रहता है ना वह दर होता है। यहाँ पर वार्षिक दर कितना दिया हुआ है, तो तीन परसेंट, तो इस दर के सामने तीन परसेंट लिख लेते हैं। और उसके बाद देखिए यहाँ पर वर्ष में या महीना में जो दिया रहेगा वह समय रहता है। तो यहाँ पर समय कितना है, तो छः वर्ष है, तो समय के सामने छः वर्ष लिख लेते हैं। अब देखिए बिना किसी फार्मूला के साधारण ब्याज निकालने के लिए क्या करेंगे, तो यहाँ पर देखिए सिंपल interest, यानी सिंपल interest को क्या कहते हैं, तो साधारण ब्याज बराबर आपको निकालने के लिए क्या करना है, तो यहाँ पर जो भी है ना मूलधन, दर और समय, इन सभी को गुना कर देना है आपस में। तो देखिए गुना करेंगे तो सबसे पहले यहाँ पर पाँच हज़ार है मूलधन, तो यहाँ पर पाँच हज़ार लिख लेते हैं और गुना लिखेंगे। और यहाँ पर तीन परसेंट दर है तो यहाँ पर तीन परसेंट लिखेंगे। देखिए आप ध्यान रखिएगा, यहाँ पर सीधा तीन नहीं लिख दीजिएगा, परसेंट भी आपको लिखना है साथ में, ठीक है। उसके बाद छः वर्ष का समय है तो इसको छः इस तरह से गुना कर देंगे। अब देखिए इसको जब गुना करेंगे तो देखिए पाँच हज़ार का यहाँ पर पाँच हज़ार लिख देंगे और गुना, और देखिए इस तीन का तीन लिखेंगे और प्रतिशत मैथ में जहाँ भी आता है उसके जगह पर क्या लिखते हैं, तो बाटा में सौ लिखते हैं। तो इस प्रतिशत के जगह पर क्या लिखेंगे, तो बाटा में इस तरह से सौ लिख देंगे और गुना छः का छः लिख देंगे। अब देखिए यहाँ पर कटने वाला है तो काट लेंगे। तो देखिए यह दो जीरो से यह दो जीरो आसानी से कट जाएगा। तो यहाँ पर क्या बच जाएगा, तो देखिए यहाँ पर छः तीन और यहाँ पर पचास बच गया है। तो इसको गुना कर लेते हैं। तो देखिए छः में तीन से गुना करेंगे तो छः त्री के अठारह और अठारह में पाँच से गुना करेंगे तो अठारह पच्चीस नब्बे आ जाएगा। और यहाँ पर एक जीरो है तो यहाँ पर एक जीरो बैठा देंगे। यानी देखिए यहाँ पर आपका पाँच हज़ार रुपये का तीन परसेंट वार्षिक दर से छः वर्ष का साधारण ब्याज नौ सौ रुपया निकल कर आ गया है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर समय वर्ष में था तो इस तरीके से निकाले हैं। अगर महीना में समय दिया रहेगा तो उसको कैसे निकालेंगे, चलिए सीखते हैं सेकेंड एग्जाम्पल से। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन है कि दस हज़ार रुपया का चार परसेंट के वार्षिक ब्याज दर से नौ माह का साधारण ब्याज निकालना है, ठीक है। देखिए यहाँ पर समय वर्ष में नहीं दिया हुआ है बल्कि माह यानी महीना में दिया हुआ है, ठीक है। नौ माह का ब्याज निकालना है, ठीक है। तो क्या करेंगे, तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर दस हज़ार रुपया ब्याज पर लिया गया है, तो यह क्या है, तो मूलधन है। तो मूलधन के सामने यहाँ पर दस हज़ार लिख लिए। अब देखिए यहाँ पर दर कितना है, तो चार परसेंट है, तो दर के सामने चार परसेंट लिख लेंगे। और देखिए यहाँ पर समय कितना है, तो नौ माह दिया हुआ है, नौ माह। यहाँ पर महीना में समय दिया हुआ है, ठीक है। तो देखिए इस तरह जब महीना में समय दिया रहेगा ना, तो सबसे पहले आपको करना क्या है, तो इसको वर्ष में बदल लेना है। क्यों वर्ष में बदलेंगे, क्योंकि देखिए यहाँ पर दर जो दिया हुआ है ना, यहाँ पर वार्षिक वार्षिक ब्याज दर दिया हुआ है, इसलिए इस माह में जो समय दिया हुआ है इसको हम वर्ष में बदलेंगे। तो देखिए वर्ष में इसको कैसे बदलेंगे, यहाँ पर नौ माह दिया हुआ है तो इस नौ का यहाँ पर नौ लिख देंगे और इसमें सीधा बारह से भाग कर देंगे। तो बारह से भाग करते ही यह क्या हो जाएगा, तो वर्ष में बदल जाएगा। देखिए यहाँ पर बारह से भाग क्यों किए हैं, क्योंकि देखिए एक वर्ष बराबर बारह महीना होता है, इसलिए यहाँ पर बारह से भाग किए हैं, ठीक है। अगर देखिए यहाँ पर तीन माह को अगर वर्ष में बदलना रहता तो क्या करते, तो इस तीन में बारह से भाग कर देते तो यह क्या वर्ष में बदल जाता, तो देखिए तीन से यह चार में कट जाता, यानी एक बटा चार वर्ष हो जाता तीन माह बराबर, ठीक है। तो आशा करते हैं आप माह को वर्ष में बदलना सीखे होंगे। तो चलिए अब हम लोग एस आई यानी साधारण ब्याज निकालते हैं। तो साधारण ब्याज निकालने के लिए क्या बताया है, तो यहाँ पर मूलधन, दर और समय दिया हुआ है, उसको आपस में गुना कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर गुना करेंगे, तो यहाँ पर दस हज़ार है तो यहाँ पर दस हज़ार लिख लिए और गुना चार परसेंट दर दिया हुआ है तो यहाँ पर चार परसेंट लिखेंगे, परसेंटेज भी यहाँ पर साथ में लिखना है, ठीक है। गुना यहाँ पर देखिए यहाँ पर जो समय दिया हुआ था नौ माह, इसको वर्ष में बदले हैं तो कितना आया है, तो नौ बटा बारह आया है, तो इसके जगह पर नौ बटा बारह लिखेंगे, वर्ष में जो आएगा ना वही लिखेंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर दस हज़ार का यहाँ पर दस हज़ार लिख लेते हैं और गुना चार है तो यहाँ पर चार लिखेंगे और इस प्रतिशत के जगह पर क्या लिखेंगे, तो बटा में सौ लिखेंगे इस तरह से, और गुना नौ बटा बारह है तो नौ बटा बारह लिख देंगे। अब देखिए कटने वाला है क्या, यहाँ पर देखिए दो जीरो से यह दो जीरो कट जाएगा और देखिए यहाँ पर चार से या बारह तीन बार में कट जाएगा और तीन से या नौ तीन बार में कट जाएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर क्या बच गया, तो यहाँ पर केवल तीन बचा हुआ है ऊपर, तो यहाँ पर तीन लिखेंगे और देखिए यहाँ पर दो जीरो बचा हुआ है तो दो जीरो यहाँ पर लगा देंगे। तो देखिए आपका यहाँ पर दस हज़ार रुपया का चार परसेंट के वार्षिक ब्याज दर से नौ माह का साधारण ब्याज कितना निकल कर आ गया, तो तीन सौ रुपया निकल कर आ गया, ठीक है। तो दोस्तों आशा करते हैं कि आप इस तरह के साधारण ब्याज को निकालना बहुत ही अच्छी तरह सीख गए होंगे। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी ही वीडियो आपको रेगुलर मिलती रहे।